हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे Basic calculation Series का वीडियो नंबर 8, जिसमें हम सीखेंगे कि आप root से कैसे डील करते हो, यानी कि root को कैसे ऐड करते हैं, subtract करते हैं, multiply करते हैं या divide करते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, root से बहुत बच्चे डरते हैं। इस वीडियो के बाद I hope कि आपको डर नहीं लगेगा और आपके लिए सिंपल हो जाएगा root को समझना। तो ध्यान से सुनना। सबसे पहले root का मतलब क्या होता है, तो root का मतलब है स्क्वायर का उल्टा। तो स्क्वायर और root एक दूसरे के उल्टे होते हैं। इसको मैं समझाती हूँ अच्छे से। मान लेते हैं कि मैं यहाँ पे 4 लिख रही हूँ और उसका यहाँ पे root लिख रही हूँ, ठीक है। तो root 4 का क्या मतलब है? root 4 का मतलब है 4 की जो पावर है ना, वो है 1/2, यानी पावर जो है फ्रैक्शन में है और हाफ है, 1/2 है। ये मतलब होता है आपके root का, ठीक है। अब इसको फर्दर सॉल्व करके देखते हैं। 4 को मैं लिख सकती हूँ 2 × 2, ठीक है। 2 2 ज़ा 4 होता है, तो 2 × 2 4, मैंने 4 की जगह पे यहाँ ये लिख दिया और पावर में हाफ एज it is बना हुआ है, ठीक है। अब 2 दो बार multiply हो रहा है, तो 2 की पावर मैं यहाँ पे 2 लिख सकती हूँ। ये 4 की ही जगह पे लिख रही हूँ मैं, 2 की पावर 2 4 की जगह पे लिख दिया और इसकी भी पावर में हाफ एज it is बना हुआ है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे ये दोनों आपस में multiply हो रहे हैं, 2 मल्टीप्लाइड बाय 1/2, यानी ये 2 से ये 2 कट जाएगा, तो आंसर आएगा सिर्फ 2। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि root 4 का मतलब है 2, ठीक है। यानी 4 की अगर पावर में हाफ लिखूँ तो उसका आंसर आएगा 2। ऐसे ही इसी का उल्टा देखें तो 2 का अगर मैं स्क्वायर करूँ, यानी 2 मल्टीप्लाइड बाय 2 करूँ तो आंसर आएगा 4। तो 2 का स्क्वायर 4 होता है। ऐसे ही 4 का root 2 होता है। तो root और स्क्वायर जो है एक दूसरे का उल्टा है। एक और नंबर देखो, जैसे मान लो मैं 9 में root लिखती हूँ, ठीक है, root 9। तो 9 को हम कैसे लिख सकते हैं, 3 × 3, और root को कैसे लिख सकते हैं, 1/2। ये मैंने ऐसा सिंबल ना लगाकर उसकी पावर 1/2 लिख दिया। तो 3 की पावर यहाँ पे लिखूंगी मैं 2 और ये 1/2 एज it is. 2 से 2 कैंसिल, आंसर आएगा 3। तो इससे आपको पता चला root 9 का मतलब होता है 3, ठीक है। ऐसे ही 3 का स्क्वायर करोगे तो वो आएगा 9, 3 × 3 is 9। I hope आपको root का मतलब समझ आया होगा। अब देखते हैं इनको ऐड, subtract, multiply और divide कैसे करोगे। सबसे पहले सीखते हैं addition, यानी ऐड करना। ऐड कैसे करोगे? सबसे पहले मानते हैं कि आपको root 2 में root 2 को ही ऐड करना है। तो इसको ऐसे समझो कि root 2 की जगह x है, ठीक है। जैसे आप किसी एक वेरिएबल को ऐड कर रहे हो किसी एक वेरिएबल के साथ, तो root 2 को आप root 2 के साथ ऐड कर रहे हो या किसी एक वेरिएबल x plus x कर रहे हो, तो आपके पास सेम चीज़ दो बार हो गई है। तो अगर मान लो ये x होता है तो हम क्या लिखते हैं, x plus x 2x लिखते हैं, है ना। दो बार x हो गया तो 2x लिखोगे। ऐसे ही सेम root 2 प्लस root 2 कितना हो जाता है, 2 √2, 2 √2, दो हो गए ना आपके पास root 2, तो 2 √2, ठीक है। इसी तरह अगर मान लो 2 √2 प्लस आपको यहाँ पे root 2 दिया हो, तो यहाँ पे देखो 2 √2, दो तो यही root है और एक ये है, तो कितने हो गए टोटल 3 √2। यानी √2 √2 अगर सेम root है तो वो नॉर्मली ऐड होगा और जितने roots हैं उतना नंबर प्लस होके यहाँ पे लिखा जाएगा। ऐसे ही मान लो 3 √2 प्लस 2 √2 है, तो 3 और 2 नंबर्स को ऐड करो 5 और √2 5 √2 हो गए, ठीक है। इसी तरह अगर आपको √2 के साथ कोई और root add करना है, यानी √3 ऐड करना है let's say, ठीक है, √2 प्लस √3, तो याद रखना हम दोनों अलग roots को प्लस नहीं कर सकते, तो इसका आंसर √2 प्लस √3 ही रहेगा, इसको आप फर्दर सॉल्व नहीं कर सकते, ठीक है। ऐसे ही √2 के साथ मान लो √5 प्लस हो रहा है, तो ये √2 प्लस √5 ही रहेगा, ठीक है, इसको ऐड नहीं करना है आपको। इसी तरह अब देखते हैं subtract कैसे करोगे। Subtract में सेम यही चीज़, √2 में से आप √2 माइनस कर रहे हो तो सेम चीज़ में से सेम चीज़ माइनस होती है, आंसर आता है 0, राइट। जैसे x में से x minus कर दिया या 2 में से 2 माइनस कर दिया तो 0 आया, तो √2 माइनस √2 is 0। ऐसे ही 2 √2 माइनस √2, दो √2 थे आपके पास, उसमें से एक √2 माइनस कर दिया तो सिर्फ एक √2 बचेगा। ऐसे ही मान लो 3 √2 माइनस 2 √2, तो 3 और 2 को आप माइनस करो 1 और सिर्फ √2, तो 1 को लिखने की ज़रूरत नहीं होती, तो आंसर is √2, right. इसी तरह से √3 में से अगर मैं √2 माइनस करना चाहूँ तो फिर से ध्यान से देखना, दोनों roots अलग हैं तो इनको हम माइनस नहीं कर सकते, तो यही आंसर रहेगा √3 माइनस √2, ये आपका आंसर है। ऐसे ही मान लेते हैं 3 √3 माइनस 2 √2, ऐसे कुछ दिया हुआ है, तो तब भी आपको कॉन्स्टेंट्स को आप डील नहीं कर सकते, आपको सिर्फ यही आंसर लिखना है 3 √3 माइनस 2 √2, ये आंसर होगा, इसको आप फर्दर सॉल्व नहीं करोगे, राइट। अब सीखते हैं multiplication. आप दो roots को multiply कैसे करोगे, तो मान लेते हैं मुझे √2 को multiply करना है √2 के साथ, यानी सेम roots को multiply करना है, तो आंसर में क्या आएगा, ये root जो है वो गायब हो जाता है और सिर्फ वो नंबर आता है जिसके ऊपर root है, यानी √2 multiply बाय √2 क्या होगा, 2 होगा। ऐसे ही अगर मैं √3 multiplied by √3 same root को multiply करूँगी तो 3 आंसर आएगा। ये कैसे होता है उसको थोड़ा सा एक बार देखते हैं। √2 मल्टीप्लाइड बाय √2 है, उसको मैं 2 लिख रही हूँ, इसको कैसे सॉल्व किया देखो, √2 का मतलब है 2 की पावर जो है उसमें हाफ है, बीच में multiplication देखो, इसकी जगह मैंने root की जगह पावर में हाफ लिख दिया, ऐसे ही ये 2 था, root की जगह मैंने पावर में हाफ लिख दिया, ठीक है, क्योंकि अभी मैंने पहले समझाया था root का मतलब पावर is half, तो 2 power half multiplied by 2 power half, यहाँ पे एक्सपोनेंट का रूल लगाएंगे, बेस सेम है तो पावर क्या होंगी, multiply हो रहे हैं ये दोनों तो पावर ऐड हो जाएंगी, तो बेस एक ही बार लिखेंगे और दोनों पावर्स को ऐड कर देंगे, वो हाफ प्लस हाफ, तो √2 2 हाफ और हाफ कितना होगा, ये एलसीएम लेके देख लो या वैसे ही सॉल्व करोगे, ये 1 आएगा। तो 2 पावर 1 is 2, तो ये आपका आंसर है। तो √2 मल्टीप्लाइड बाय √2 2 होता है। इसी तरह आप कोई भी, जैसे √5 ले लो, √5 इंटू √5, क्या करोगे, 5 power half multiplied 5 power half, तो 5 कॉमन लो, ठीक है, दोनों बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएंगी, हाफ प्लस हाफ क्या होता है, 1 होता है, 5 की पावर 1 आई तो 5 आंसर है। तो √5 into 5, √5 into √5 5 होता है, ठीक है। तो सेम roots को multiply करेंगे तो होल नंबर आंसर आएगा, वही नंबर आंसर आएगा। इसी तरह से मान लेते हैं अगर 2 √2 है और उसको √2 से multiply करना है, ठीक है, ध्यान से देखना, √2 और √2 सेम है तो ये तो बन जाएगा multiply होके सिर्फ 2, ठीक है, और ये जो आगे 2 था ये भी multiplication में है तो इसका आंसर आएगा 4। फिर से एक और बार देखो, मान लेते हैं 3 √3 है, वो multiply हो रहा है √3 के साथ, तो √3 into √3 same roots multiply होके एक होल नंबर देंगे आपको, तो √3 into √3 is 3, और ये जो आगे वाला 3 था वो भी multiplication में है, तो आंसर आएगा 9, ठीक है। इसके बाद देखते हैं multiplication में एक और चीज़, मान लेते हैं 3 √2 है मल्टीप्लाइड बाय 2 √2 है, ठीक है। फिर से देखो root and root same root है, √2 multiplied by √2 is 2, और 3 और 2 और है multiply होने के लिए, तो 3 multiplied by 2 is 6, so 6 into 2 is 12, इसका आंसर आएगा 12। अब एक और टाइप देखो, मान लेते हैं हमें √2 को multiply करना है √3 के साथ, ठीक है, ये एक और टाइप है, √2 मल्टीप्लाइड बाय √3, तो addition में या subtraction में हम इनको सॉल्व नहीं कर सकते, लेकिन हम इनको multiplication में सॉल्व कर सकते हैं। ध्यान रखना, ये दोनों आपस में multiply हो जाएंगे, जो नंबर्स हैं वो आपस में multiply हो जाएंगे, 2 इंटू 3 होता है 6 और √6 के ऊपर आ जाएगा। बहुत ध्यान से सुनना, multiplication में हम roots को multiply कर सकते हैं। अगर ये होता √2 माइनस √3 तो इसको आगे हम सॉल्व नहीं कर सकते थे, या ये होता √2 प्लस √3, तो अलग अलग roots को हम सॉल्व नहीं कर सकते, लेकिन इसको multiplication में हम आगे multiply कर सकते हैं। अब जो root के नीचे नंबर्स हैं उनको multiply कर दो, 2 इंटू 3 is 6 और उसके ऊपर root लगा दो, ठीक है। आगे देखते हैं, कुछ और एग्जाम्पल देख लो, जैसे √2 इंटू √5 करना है मुझे, तो 2 5 ज़ा 10 होता है और 10 के ऊपर root. ऐसे ही आपको √3 इंटू √7 करना है let's say, तो √7 इंटू 3 21। ऐसे ही √3 इंटू √5 करना है तो 3 5 ज़ा 15 और उसके ऊपर root. तो ये आपको multiplication I guess easy लग रही है।
अब डिफरेंट root से ट्राई करते हैं और डिफरेंट टाइप। देखो इधर मान लेते हैं 2 √3 है, वो multiply हो रहा है 3 √2 के साथ, ठीक है। यहाँ पे इनके साथ एक नंबर भी है और roots भी हैं, तो आप √3 और √2 को जैसे multiply करते हो वैसे ही करोगे। 3 2 ज़ा 6 होता है और उनके ऊपर लगा दो root, ठीक है। और 2 और 3 भी हैं तो 2 3 आपस में multiply करो, 2 और 3 6 होता है, तो 6 √6 इसका आंसर होगा, ठीक है। इसी तरह से 5 √2 है मान लेते हैं, इंटू आपको 2 √5 करना है, तो देखो root root दोनों को multiply करो, 2 5 ज़ा 10, इसके ऊपर लगा दो root, 5 इंटू 2 अलग से multiply होगा, ये हो जाएगा 10, 10 √10 इसका आंसर है। इसी तरह से एक और क्वेश्चन देखो, जैसे 7 √3 है, multiply 2 √5 करना है आपको। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छे से समझ आएगा। तो 3 और 5 multiply होंगे आपस में 15, और ये दोनों हैं root में, और 7 और 2 आपस में multiply होके 14, तो 14 √15 इसका आंसर है। कुछ बच्चों को प्रॉब्लम होती है कुछ चीज़ें सॉल्व करने में, जैसे 3 √2 का आपको स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है, इसको कैसे सॉल्व करोगे? तो स्क्वायर का मतलब है कि ये जो अंदर ब्रैकेट के अंदर जो नंबर है वो दो बार multiply हो रहा है। तो आप स्क्वायर को खोल के देखो, 3 √2 multiply 3 √2, यही मतलब है इसका। तो आप क्या करोगे, 3 3 ज़ा 9 होता है, √2 इंटू √2 कितना हो जाएगा, √4, बस ये आपका आंसर है। अब आपको पता है देखो फर्दर कि √4 की वैल्यू क्या होती है, अभी मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, √4 का मतलब होता है 2, ठीक है। तो 9 और √4 की जगह मैं 2 लिख सकती हूँ, तो 9 2 ज़ा 18 होता है, तो इसका आंसर 18 आ गया। जिस root का आपको क्लियर वैल्यू पता है वो आप सॉल्व कर सकते हो। अब अगर ऐसे समझ नहीं आ रहा तो ऐसे देखो, 9 √4 था यहाँ पे, तो 9 और √4 की जगह मैं क्या लिख सकती हूँ, 4 to the power 1/2, ठीक है। 9 4 की जगह 2 इंटू 2 लिख सकती हूँ, उसकी पावर 1/2। ऐसे ही 9 इंटू 2 to the power 2, उसकी भी पावर 1/2, ये मैं स्टार्टिंग में समझा चुकी हूँ आपको। 9 इंटू फिर ये 2 से 2 कैंसिल और 2, तो अल्टीमेटली 18 ही आएगा आपके पास, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, कुछ roots आपको वर्बली आपको याद होने चाहिए, जैसे 4 का root क्या होता है, 2 होता है, 9 का root 3 होता है, तो बेसिक roots हैं, ये बार बार यूज़ होंगे, ये आपको पता होने चाहिए। ऐसे ही एक और देखते हैं, जैसे मान लो 2 root let's say 2 को उसका स्क्वायर सॉल्व करना है, ठीक है। तो 2 √2 का स्क्वायर क्या होता है, 2 इंटू √2, 2 इंटू √2, यानी ये जो अंदर वाला है ये दो बार multiply हो रहा है, तो ये कॉन्स्टेंट्स जो हैं उनको तो multiply कर दो, 2 2 ज़ा 4, और √2 इंटू √2 कितना होता है, सिर्फ 2 होता है, तो ये आंसर आएगा 8, ठीक है। ऐसे ही एक और देख लेते हैं, 4 √3 का स्क्वायर निकालना है आपको, तो 4 √3 इंटू 4 √3, 4 4 ज़ा 16, 3 3 ज़ा सॉरी √3 into √3 is 3, तो 16 3 इज़ 48। तो ये आपका आंसर है। किसी भी बच्चे को अगर लग रहा हो कि बहुत स्पीड में जा रहा है, नहीं समझ आ रहा, तो वीडियो में आपके पास ऑप्शन होता है यूट्यूब में कि आप स्पीड को स्लो कर सकते हो, तो थोड़ा सा स्लो करके देखना, क्योंकि मुझे कुछ लोगों ने कमेंट किया है ये कई बार कि आप बहुत जल्दी जल्दी पढ़ाते हो। तो आपके पास ऑप्शन होता है हमेशा कि आप स्लो डाउन कर सकते हो या तेज़ कर सकते हो, जैसी भी आपको स्पीड चाहिए, तो आप उस हिसाब से एडजस्ट कर लेना। अब क्वेश्चन करते टाइम कुछ और चीज़ें आती हैं सॉल्व करने को, जैसे कि आपको बोला जाएगा root 12 को सॉल्व करो, इसका वैल्यू क्या होगा वो बताओ। तो आपको कुछ नहीं करना, root 12 को आप कैसे लिख सकते हो, 3 × 4 लिख सकते हो, ठीक है। अब 4 को मैं कैसे लिख सकती हूँ, 3 × 2 × 2 ऐसे भी लिख सकती हूँ 4 की जगह। तो देखो 3 2 ज़ा 6, 6 2 ज़ा 12 है, ये root में 12 ही, बट मैंने इसको थोड़ा सा एक्सपैंड कर दिया है, फैक्टर्स की फॉर्म में लिख दिया है, ठीक है। इससे हुआ क्या, ध्यान से देखना, मैंने क्या किया, ये root 3, ये देखो पेयर में दो दो 2 आपको दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा root 3 अलग, और ये जो पेयर है इसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ स्क्वायर, ठीक है, और इसका भी root है, ठीक है। अगर ऐसे समझ नहीं आ रहा तो ये ऐसे समझो कि root 3 × 2 का स्क्वायर मैं ऐसे लिख सकती हूँ, क्योंकि 2 जो है वो दो बार है। तो ध्यान से देखना, इस 3 के पास तो root रहेगा, लेकिन इस 2 के स्क्वायर के पास root नहीं रहेगा, क्योंकि स्क्वायर से ये root कैंसिल हो जाएगा। तो root 3 तो एज it is रहेगा, लेकिन सिर्फ 2 बचेगा यहाँ पे। क्यों? क्योंकि 2 का स्क्वायर था और स्क्वायर और root आपस में कैंसिल हो जाते हैं। कैंसिल हो जाने का मतलब है जब मैं इस root को 1/2 करके लिखूंगी तो ये 2/2 कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। तो root 3 के ऊपर तो root रहेगा, लेकिन 2 के ऊपर से हट जाएगा, यानी 4 की जगह पे मैंने 2 लिख दिया, root 4 की जगह मैं root 2 लिख रही हूँ। ऐसे नहीं समझ आया तो फिर से देखो एक बार, root 12 था, root 12 को मैंने क्या लिखा, 3 × 4 और उस पूरे के ऊपर root. आपको पता है कि root 3 तो root 3 है, और root 4 क्या होता है, 2 होता है, ठीक है। हम बहुत देर से पढ़ रहे हैं ये, तो ये हो जाएगा 2 √3 आंसर, ठीक है। तो अगला ऐसे ही एक और देखते हैं, let's say इस बार root 24 है, ठीक है। अब root 24 को आप कैसे लिखोगे, root 24 होता है 12 × 2, ठीक है। 12 को भी मैं ब्रेक कर सकती हूँ 3 × 4 × 2। अब ध्यान से देखो, इसमें root 3 का कोई सॉल्यूशन नहीं होता, root 2 का नहीं होता, लेकिन root 4 को मैं एक होल नंबर में लिख सकती हूँ जो है 2। तो मैं लिखूँगी root 3 as it is रहेगा, इसको मैं सिर्फ 2 लिखूँगी और इसको लिखूँगी root 2, ठीक है। ये देखो ध्यान से, पूरे में root था तो root 3 ये रहा, root 4 2 बन गया और root 2 as it is है, ठीक है। तो ये 2 आगे आ जाएगा और ये दोनों में अभी बताया multiply हो सकते हैं roots आपस में, तो ये root 6 हो जाएगा। तो 2 √6 बोलते हैं root 24 को। इसी तरह से root 32, तो root 32 में क्या लिखोगे, देखो 32 कैसे आता है, 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 2।
2 को 5 बार multiply करने पे 32 आता है मेरे पास। तो अब देखो यहाँ पे इस 2 को और इस 2 को तो मैं 4 लिख सकती हूँ, है ना, और 4 का root मतलब 2, तो इस 2 2 के root की जगह मैं सिर्फ एक 2 लिख सकती हूँ। अगर ऐसे समझ नहीं आ रहा तो स्टेप देख लो एक और। ये हो गया 4 मल्टीप्लाइड बाय 4 इंटू 2 और उसके ऊपर root, तो root 4 का मतलब है 2, इस root 4 का मतलब है 2 और ये root 2 आपका एज it is रहेगा, तो 4 √2 इसका आंसर होगा। अब देखते हैं divide कैसे करते हैं हम root को। बहुत ही आसान है divide करना। मान लेते हैं root 2 को divide करना है root 2 के साथ, यानी सेम roots को divide करना है। तो इसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ √2 अपॉन √2। आपको पता है जब ऊपर नीचे दोनों जगह पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में दोनों में सेम हो तो वो कैंसिल हो जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा 1, यानी दो सेम roots आपस में divide हो रहे हैं वो कैंसिल हो जाएंगे। लेकिन अगर एक और वेरिएशन देखो, √3 √2 डिवाइडेड बाय √2 हो, तो इसको फिर से ऐसे लिख कर समझो, 3 √2 और नीचे √2, तो आपका फिर से √2 √2 न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कैंसिल हो जाएंगे, सिर्फ बचेगा 3 और वो आपका आंसर है। इसी तरह से मान लेते हैं 3 √2 डिवाइडेड बाय √3 है, इस बार root चेंज हो गए, यहाँ पे दोनों में root सेम थे, root में जो नंबर था वो सेम था, यहाँ पे root जो है वो चेंज हो गए। अब root चेंज हो गए तो आप इसको कैसे लिखोगे, 3 √2 डिवाइडेड बाय √3। ये जो सॉल्यूशन है ये इसको आगे सॉल्व करने को कहते हैं रैशनलाइज करना। रैशनलाइज करना ये हम अगली वीडियो में या आगे कभी वीडियो में सीखेंगे जब ये टॉपिक आएगा। अभी आपको बस इतना जानना है कि इसको आप आगे सॉल्व नहीं कर सकते बिना रैशनलाइजेशन मेथड के, तो वो बाद में सीखते हैं। तो ऐसे ही एक और कोई एक टॉपिक ले लो, कोई एक क्वेश्चन ले लो, जैसे 4 √3 है डिवाइडेड बाय 2 √5 है, ठीक है, दोनों को divide करना है। तो आप बस 4 √3 डिवाइडेड बाय 2 √5 लिखकर छोड़ दो। सिर्फ कांस्टेंट को कैंसिल कर सकते हो, जैसे 2 और 4 कैंसिल हो सकता है तो ये कैंसिल कर दो, तो ये आएगा 2 √3 अपॉन √5। डिनोमिनेटर में root को हटाने के लिए हम हमेशा रैशनलाइज करते हैं, जो हम आगे डिस्कस करेंगे। I hope अभी तक आपको ये root का सिस्टम समझ आया होगा। प्रैक्टिस करना, जितना प्रैक्टिस करोगे उतनी क्लैरिटी आएगी और उतने क्वेश्चंस में गलतियाँ कम होंगी।